अगर आप बीएड, डीएलएड, स्नातक और स्नातकोत्तर के अभ्यर्थी हैं और आपने मोटी रकम दी है कॉलेजों को अपने पढ़ाई के लिए, तो आपके लिए खुशखबरी है, आपको फीस में दिए पैसे वापस हो रहे हैं। जी हां, पटना हाईकोर्ट के कड़े निर्देश के बाद अब विश्वविद्यालय फीस में लिए मोटी रकम को वापस करेंगे। जी हां, पटना यूनिवर्सिटी ने अब ये काम शुरू भी कर दिया है। शिक्षा विभाग ने हलफनामा दायर करके पटना हाईकोर्ट को ये बताया कि करीब चार करोड़ रुपए पटना यूनिवर्सिटी को उपलब्ध हुए हैं। कई बड़े खुलासे होंगे इस वीडियो में, वीडियो में अंत तक बने रहें। इस वीडियो के अंत में एक बड़ा सवाल भी पूछा जाएगा, सही जवाब देने वाले को बड़ा इनाम। वीडियो की शुरुआत से पहले हम बात करेंगे अनअकैडमी की। अनअकैडमी भारत का उभरता हुआ सबसे बड़ा ऑनलाइन लर्निंग ऐप आपके लिए लेकर आया है तैयारियों का सुनहरा मौका। इस कोरोना काल में आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी को अगर नया आयाम नहीं दे पा रहे हैं तो घबराइए नहीं, जुड़े अनअकैडमी से। SHIKSHA SUDHAR ROJGAR और अनअकैडमी की बड़ी पहल, अगर आप इस रेफरल कोड का इस्तेमाल करते हैं, SHIKSHA SUDHAR ROJGAR के रेफरल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको दस प्रतिशत की छूट मिलेगी किसी भी तैयारी के लिए। अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर सीटेट की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर, आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं सीटेट मेगा कार्निवल का आयोजन किया जा रहा है। पाँच दिन पचास क्लास पचास एजुकेटर, तेईस से लेकर सत्ताईस दिसंबर के बीच में ये मेगा कार्निवल होगा और आप जल्द से जल्द जुड़े मेगा कार्निवल से और अपने क्लास से भी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जिस पर आप क्लिक करके जुड़ सकते हैं अपने क्लास से। सीटेट मेगा कार्निवल के लिए जो पचास बड़े शिक्षक हैं आपके स्क्रीन पर हैं, ये सभी भारत के प्रतिष्ठित शिक्षक हैं। आप अपने सीटेट की तैयारी के लिए गली मोहल्ले के इंस्टीट्यूट पर भरोसा करते हैं, पर आप भारत के प्रतिष्ठित शिक्षकों के साथ अपने सीटेट की तैयारी को नया आयाम दे सकते हैं। आप सीटेट की तैयारी के लिए किसी भी इंस्टीट्यूट में जाते हैं तो आपको वहां समय देना होगा, पर घर बैठे आप आसान किस्तों में अपनी पढ़ाई को नया आयाम दे सकते हैं। चौबीस महीने के कोर्स की फीस मात्र सात हजार दो सौ, साथ में रेफरल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो दस प्रतिशत की छूट। ये भी सोचे कि भारत के प्रतिष्ठित शिक्षक आपके साथ होंगे। जुड़े अपने क्लास से। अब बात करते हैं पटना हाईकोर्ट की। पटना हाईकोर्ट से एक बड़ा आदेश आया अभ्यर्थियों के पक्ष में। अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी की अब स्नातक और स्नातकोत्तर की पढ़ाई कर रहे हैं एस सी, एस टी और महिला अभ्यर्थी, जो भी जनरल कैटेगरी के महिला अभ्यर्थी हैं उनको भी अब स्नातक और स्नातकोत्तर की पढ़ाई में जो भी खर्च उनको लगा है वो फीस के पैसे जो उन्होंने जमा किए वो वापस अभ्यर्थियों को मिलेगा। आपको बता दें कि बिहार सरकार ने दो हज़ार चौदह से ही ये नियम लागू कर रखा है, पर अभी तक अभ्यर्थियों को इसका लाभ नहीं मिल रहा था। पर पटना हाईकोर्ट ने एक जनहित याचिका की सुनवाई के बाद ये बड़ा आदेश दिया। आपके स्क्रीन पर लेटर है, दो हज़ार चौदह का ये लेटर है। इसमें साफ तौर से एस सी, एस टी और महिला जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थी जो भी है उनको निःशुल्क शिक्षा की बात है, पर दो हज़ार चौदह से दो हज़ार बीस हो गए और अभ्यर्थियों को जब इंसाफ नहीं मिला तो पटना हाईकोर्ट में अभ्यर्थियों द्वारा एक बड़ा पी I L किया गया है। पी I L की सुनवाई के बाद पटना हाईकोर्ट ने बड़ा निर्देश दिया है। ऐसे में पटना यूनिवर्सिटी ने आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं छः करोड़ आठ लाख चौरानवे हज़ार बिरानवे रुपये उपलब्ध कराए हैं और जिसमें से चार करोड़ अट्ठासी लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये अभ्यर्थियों तक पहुंचे हैं।
आपके स्क्रीन पर जो हलफनामा है ये बिहार सरकार द्वारा पटना हाई कोर्ट में एल पी ए की सुनवाई के वक्त जमा किया गया और इसमें साफ किया गया है कि अब शिक्षा विभाग अभ्यर्थियों को पैसा वापस कर रहा है। ऐसे में अगर आपने स्नातक की पढ़ाई में या स्नातकोत्तर की पढ़ाई में खर्च किया है तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी हो सकती है। पटना हाईकोर्ट के कड़े निर्देश के बाद अब शिक्षा विभाग ने पहल की और जल्द ही आप अभ्यर्थियों को इंसाफ मिलेगा। रंजीत पंडित द्वारा ये जनहित याचिका दायर की गई। अधिवक्ता रितिका रानी द्वारा केस की सुनवाई में बड़ी बात रखी गई कि अभ्यर्थियों के साथ ये नाइंसाफ़ी हो रही है और अब पटना हाई कोर्ट ने जनहित याचिका की सुनवाई के बाद ये बड़े निर्देश दिए हैं। केस संख्या आपके स्क्रीन पर है सी डब्ल्यू जे सी आठ सौ पंद्रह ऑब्लिक दो हज़ार बीस, ये पी I L का केस है और इस जनहित याचिका में अधिवक्ता रितिका रानी द्वारा अभ्यर्थियों का पक्ष रखा गया है। हम अधिवक्ता रितिका रानी से आपको रूबरू करवाते हैं, उन्होंने इस संबंध में हमसे क्या बातचीत की आप भी सुनिए। बातचीत के क्रम में अधिवक्ता रितिका रानी ने हमें बताया कि बिहार एक पिछड़ा राज्य है और यहाँ एस सी एस टी और महिला अभ्यर्थी जो भी हैं वो स्नातक और स्नातकोत्तर तक जाते जाते अपनी पढ़ाई छोड़ देते हैं। साक्षरता दर बहुत ही निम्न है। ऐसे में बिहार सरकार ने दो हज़ार चौदह में एक लेटर जारी करके ये बात सामने रखी कि स्नातक और स्नातकोत्तर की पढ़ाई कर रहे हैं महिला अभ्यर्थी, एस सी एस टी अभ्यर्थियों को निःशुल्क पढ़ाई की व्यवस्था कराई जाएगी, पर ये सभी कागजी जुमले बन के रह गए थे और अंत में अभ्यर्थी पहुंचे हाई कोर्ट। हाई कोर्ट में पी I L हुआ और पी I L की सुनवाई के बाद बड़ा आदेश आया है। सुनिए रितिका रानी ने इस संबंध में क्या कहा। अभ्यर्थियों को, इन छात्रों को निःशुल्क पढ़ाई की व्यवस्था की जाए, पर ऐसा हुआ नहीं। मैम, क्या है पर पूरा मुद्दा?
जी, चौबीस सात दो हज़ार पंद्रह को सरकार ने निर्णय लिया कि बिहार सरकार में जितने भी स्टूडेंट्स हैं from the caste of scheduled caste, scheduled tribe और गर्ल्स कैंडिडेट स्पेसिफिकली, इन सब को हम फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे पोस्ट ग्रेजुएशन तक। लेकिन ये लेटर इशू कर दिया गया था चौबीस सात दो हज़ार पंद्रह को ही, उसके बावजूद पाँच साल ऐसे बीत चुके हैं जहाँ पे ये इन्फोर्स नहीं किया गया। तो रंजीत पंडित जी के द्वारा ये पी I L किया गया है जहाँ पे ये लागू किया जाए कि बिहार में जितने भी यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस हैं वहाँ पर इस लेटर का जो निर्णय था सरकार का उसको इम्प्लीमेंट किया जाए।
ऐसे में आपने जो अभी वाद दायर किया है जनवरी में, तो हाई कोर्ट का कुछ निर्देश आया है मैम?
जी, हाई कोर्ट ने अभी रिसेंटली जो इसकी सुनवाई हुई थी उसमें लास्ट ऑर्डर इशू किया गया था। स्टार्टिंग में इसका पहला ऑर्डर था चौबीस एक चौदह एक दो हज़ार बीस को, जिसमें प्रिंसिपल सेक्रेटरी को जवाब देने का आदेश हुआ था। सिमिलरली लास्ट ऑर्डर अगर आप देखेंगे जो था ग्यारह बारह दो हज़ार बीस को, उसमें हाईकोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि जिन बच्चों से उन्होंने पैसे लिए हैं उनको पैसा वापस किया जाए और प्रिंसिपल सेक्रेटरी उसके लिए क्या स्टेप्स ले रहे हैं, जो बच्चों से पैसे लिए गए हैं उन पे क्या एक्शन लिया गया है, क्या लिया गया है, उसको उस बात को वो काउंटर एफिडेविट में बताएं।
मैम, ऐसे में हमने सुना है कि आपके केस के बाद बिहार सरकार ने इन बीच में पटना यूनिवर्सिटी के कुछ अब छात्रों को पैसा वापस करने की पहल की है मैम, ये क्या है मैम?
जी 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 बिहार सरकार ने काउंटर एफिडेविट फाइल किया था जिसमें उन्होंने लिखा है साफ साफ कि पटना यूनिवर्सिटी में उन्होंने छः करोड़ अठासी लाख रुपए सैंक्शन कर दिए गए हैं पटना यूनिवर्सिटी को, जिसमें से चार करोड़ रुपए रिलीज भी कर दिया गया है
जी। तो क्या लगता है मैम, ये तो मुद्दा किसी एक यूनिवर्सिटी का नहीं है, पूरे बिहार का है।
पूरे बिहार के लिए, क्योंकि बिहार सरकार ने ये आदेश और निर्णय लिया था पूरे बिहार राज्य के लिए लिया है, ये स्पेसिफिकली एक दो कॉलेजेस के लिए नहीं है, इनफैक्ट सारी यूनिवर्सिटीज़ के लिए है।
अंतरिम सुनवाई में अभी तक की जो सुनवाई है इसमें अंतिम में क्या आदेश, अभी तो ये केस खत्म नहीं हुआ है।
जी तीन बार, जी बिल्कुल ही तीन बार इसकी बहस हो चुकी है। अगली सुनवाई इसकी दो फरवरी को होगी, जिसमें सरकार को बताना है कि जो उन्होंने निर्णय लिया था फ्री एजुकेशन का, उसको अभी तक इन्फोर्स क्यों नहीं किया गया है।
जी,
और जिन यूनिवर्सिटीज़, क्योंकि कुछ अरविंद महिला कॉलेज का कहना है कि सरकार हमें रीइम्बर्स नहीं कर रही है, उन्होंने सरकार के निर्णय को देखते हुए बच्चों को एडमिशन तो ले लिया, लेकिन सरकार को जो रीइम्बर्स करना था पैसा वो उन्होंने कभी किया नहीं।
तो कहीं ना कहीं सरकार की भी इसमें मंशा सही साबित नहीं हो पा रही, क्योंकि जब सरकार कॉलेज से इस तरह की बात विवाद की पैसा वापस कॉलेज को भी दिया जाएगा जो अभ्यर्थियों को फ़ायदा होगा।
एब्सोल्युटली सरकार का फेलियर था कि जब उन्होंने निर्णय लिया था कि वो बच्चों को फ्री एजुकेशन देंगे और हर एक फाइनेंशियल ईयर का जितना भी अमाउंट होता है वो उनको रीइम्बर्स करेंगे, क्योंकि उन्होंने रीइम्बर्स नहीं किया, इस कारण से बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने बच्चों से एडमिशन फ़ी लेना चालू कर दिया गया।
अच्छा, इस केस से जैसा कि अब अभी आपके द्वारा जो बताया जा रहा है एस सी एस टी और महिला अभ्यर्थियों को जो हैं उनको क्या लाभ मिल सकता है, और हाई कोर्ट का जो अभी रुख है, आप ये तो बता नहीं सकते कि क्या फैसला होगा, पर हम ये जानना चाहेंगे कि क्या लगता है मैम आगे क्या हो सकता
जी देखिए, बिहार एक एजुकेशनली बैकवर्ड स्टेट है। अब अगर आप एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करना चाहते हैं, अगर अपलिफ्ट करना है, तो एक एजुकेशन आना मिलना ही चाहिए, सभी को मिलना चाहिए। अगर आप फिगर देखेंगे ग्रेजुएशन तक, ये कैबिनेट सेक्रेटरी का ही स्टेटमेंट था जिसमें उन्होंने कहा था कि ऑलमोस्ट ग्रेजुएशन तक चार लाख सात हज़ार सात हज़ार कैंडिडेट्स होते हैं, लेकिन अगर पोस्ट ग्रेजुएशन तक देखेंगे तो वो डिक्लाइन होके दस हज़ार हो जाते हैं। तो जो ये फिगर हमारा रिड्यूस हो जाता है बच्चों का, वो इसी वजह से होता है क्योंकि वो आर्थिक तरीके से नहीं सपोर्ट कर पाते हैं अपनी आगे की पढ़ाई को लेकर। तो सरकार का ये निर्णय इस इंटेंशन था इस इंटेंशन से था कि उनको हम अपलिफ्ट करें और आर्थिक स्थिति की वजह से वो सफ़र ना करें, लेकिन अगर इसका इन्फोर्समेंट ही नहीं होगा तो निर्णय लेना ना लेना फिर एक ही बराबर हो गई बात।
है। धन्यवाद मैम, आपने कीमती समय दिया और इस बड़े केस पर आपने जो चर्चा की। हम आशा करेंगे कि बिहार के जो भी छात्र अभ्यर्थी हैं उनको इसे लाभ मिले। धन्यवाद। अभी आपने अधिवक्ता रितिका रानी को सुना, उन्होंने साफ लफ्जों में कहा कि स्नातक और स्नातकोत्तर की पढ़ाई के लिए जो भी फीस विश्वविद्यालय द्वारा अभ्यर्थियों से ली गई है वो फीस शिक्षा विभाग को अभ्यर्थियों को वापस करना होगा। हाईकोर्ट के कड़े निर्देश है और कड़े रुख के बाद आगे भी ये सुनवाई जारी रहेगी। ऐसे में अभ्यर्थी अपने कॉलेज से, अपने यूनिवर्सिटी से संपर्क बनाए रखें, जल्द ही आपको फीस वापसी का बड़ा तोहफा मिल सकता है। बात जब स्नातक की और स्नातकोत्तर की पढ़ाई की है तो आप समझ सकते हैं बीएड और डीएलएड की डिग्री भी कहीं ना कहीं स्नातक और स्नातकोत्तर में आता है। आप समझ सकते हैं कि बिहार में बीएड डीएलएड करना टेढ़ी खीर है। डेढ़ लाख से दो लाख रुपए तक फीस के नाम पर उगाही होती है। अब देखना यह है कि हाई कोर्ट के कड़े निर्देश के बाद कब तक बिहार में ये लागू होता है। पटना यूनिवर्सिटी ने इस संबंध में कदम उठाए हैं, जिसकी चर्चा हमने वीडियो में की है और आपको हमने सबूत भी दिखाए हैं। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और जनहित में इस वीडियो को हर अभ्यर्थी तक पहुंचाए ताकि अभ्यर्थी जागरूक हों, यूनिवर्सिटी से संपर्क में रहें और अगर फीस वापसी होती है तो जल्द से जल्द उन्हें इसका लाभ मिले। वक्त है आज के सवाल का। आज का सवाल है कि बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन है, साथ में बिहार का सबसे छोटा जिला कौन है। ये बहुत ही आसान सवाल है। अगर आप बिहार के मूल निवासी हैं तो आपको इसका जवाब मालूम होगा। जवाब कमेंट बॉक्स में दें। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो। धन्यवाद।